हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है imad और आप देख रहे हैं smalltechchannel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ india post paymentbank के मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में। ये एक पार्ट टू video है, इसका पार्ट वन मैं पहले ही अपलोड कर दिया है। अगर आपने वो video नहीं देखा तो मैं यहाँ ऊपर आई बटन में उसका लिंक दे रहा हूँ, आप चाहो तो वहां से भी देख सकते हैं। इस video में मैं आप लोगों से पूरा details में बात करूंगा। Video थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आप video को एंड तक देखिए। इस video को देखने के बाद आप indiapostpaymentbank application के बारे में पूरा details में समझ जाएंगे। इस video में मैं आप लोगों के साथ पूरा details में बात करूंगा, कैसे ऐड मनी करते हैं, कैसे moneytransfer करते हैं, I M P S, N E F T, कैसे डेबिट कार्ड को ऑर्डर करते हैं, चेकबुक ऑर्डर करते हैं, पूरा details में बात करूंगा। इसीलिए video थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आप video को एंड तक देखना। इस video को देखने के बाद आप पूरा समझ जाएंगे indiapostpaymentbank mobile application के बारे में। Video चालू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, हमारा चैनल पर एक छोटा सा Giveaway चालू है। अगर आप Giveaway में अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो उस video का लिंक मैं यहाँ ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ, आप चाहो तो वहां से भी देख सकते हैं। नहीं तो उस video का लिंक मैं अपने video के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप चाहो तो वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। indiapostpaymentbank mobile banking में login होने के लिए आप सबसे पहले I P P B mobile banking इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करते ही यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहला login now और दूसरा ओपन your account now. पिछले video में मैं आप लोगों को बताया था आप अपना अकाउंट को कैसे ओपन कर सकते हैं। तो चलिए इस video में हम इसको login करते हैं। login पर क्लिक करने के बाद आपको जो अकाउंट नंबर मिला है और कस्टमर आईडी मिला है आप उसको यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं अपना अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी फिल करने के बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ, आप अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। डेट ऑफ बर्थ को फिल करने के बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं मोबाइल नंबर, आपने रजिस्टर करते टाइम जो मोबाइल नंबर डाला था उस मोबाइल नंबर को आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। मोबाइल नंबर को एंटर करने के बाद आप थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्टर, आप इस पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर पर क्लिक करते ही आप एक न्यू पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपको एक फोर डिजिट का एम पिन सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं अपना हिसाब से एक फोर डिजिट का एम पिन सिलेक्ट कर लेता हूँ। एम पिन को दोबारा इंटर करने के बाद आप यहाँ से नीचे सेट एम पिन इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, आप उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। ओटीपी इंटर करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है। आप इस login वाला बटन पर क्लिक करेंगे। login पर क्लिक करने के बाद आपने जो एम पिन सिलेक्ट किया था उस एम पिन को यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं एम पिन को यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। एम पिन को एंटर करते ही आप सक्सेसफुली इस एप्लीकेशन पर login हो जाएंगे। यहाँ login करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका अकाउंट बैलेंस यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके नीचे आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके नीचे यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहला व्यू स्टेटमेंट, दूसरा send money, pay bill, card service, DOP service. यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इसको यूज कर सकते हैं।
इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं थ्री डॉट, आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहला प्रोफाइल details, चेंज एम पिन, आप अपना एम पिन को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं चार्ज, यहाँ पर आपको चार्ज के बारे में बताया गया है, आई एम पी एस का कितना चार्ज है, सब कुछ यहाँ पर बताया गया है। तो फ्रेंड्स चलिए मैं यहाँ पर सभी ऑप्शन के बारे में मैं आप लोगों को एक एक करके बता देता हूँ। आप सबसे पहले यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर प्रोफाइल details इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर शो हो जाएगा। इस अकाउंट नंबर को डालकर आप कहीं से भी इस बैंक में ऐड मनी कर सकते हैं। उसके लिए आपको आईएफएससी कोड यहाँ पर मिल जाएगा। व्यू स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका आईएफएससी कोड यहाँ पर शो हो जाएगा। यहाँ से आप अपना लास्ट टेन ट्रांजेक्शन को यहाँ से देख सकते हैं। मेरा भी कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ, इसके लिए यहाँ पर नो ट्रांजेक्शन फाउंड शो कर रहा है। तो चलिए मैं इसको ओके कर लेता हूँ। ऐड मनी करने के लिए आप कोई भी एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं, फ़ोन पे, पेटीएम, वहाँ पर अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड को एंटर करके आप इस अकाउंट में ऐड मनी कर सकते हैं। तो चलिए मैं सबसे पहले ऐड मनी कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आप लोगों को एक छोटा सा डेमो दिखा देता हूँ आप उस अकाउंट में कैसे ऐड मनी करेंगे। उसके लिए आप सिंपली फ़ोन पे या फिर पेटीएम कुछ भी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यूपीआई moneytransfer, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड न्यू, आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। ऐड न्यू पर क्लिक करने के बाद आपको जो बैंक अकाउंट मिला है एप्लीकेशन पर, आप उस बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। बैंक अकाउंट को एंटर करने के बाद आपको एप्लीकेशन में आईएफएससी कोड देखने को मिल जाएगा। आप उस आईएफएससी कोड को यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं आईएफएससी कोड को यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। आईएफएससी कोड को एंटर करने के बाद यहाँ पर आप अपना अकाउंट होल्डर का नेम लिख देंगे, अकाउंट किसके नाम पर है। तो चलिए मैं अकाउंट होल्डर का नेम यहाँ पर लिख देता हूँ। अकाउंट होल्डर नेम लिखने के बाद आप इसको प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अकाउंट नंबर को फिर से दोबारा एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं अकाउंट नंबर को फिर से एंटर कर देता हूँ। अकाउंट नंबर को एंटर करने के बाद आप इसको कॉन्फर्म करेंगे। कॉन्फर्म करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं अकाउंट ऐड सक्सेसफुल हो गया है। उसके बाद आप सिंपली moneytransfer इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अपना अमाउंट को एंटर कर देंगे, आप कितना रुपये ऐड करना चाहते हैं। तो चलिए मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ कर लेता हूँ। उसके बाद अगर आपके पास एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट है तो आप उस बैंक अकाउंट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर एच डी एफ सी बैंक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप सिंपली इसको प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद आपका जो यूपीआई पिन है आप उस पिन नंबर को यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं यूपीआई पिन नंबर को यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। यूपीआई पिन को एंटर करने के बाद आप इसको टिक करेंगे। टिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट में सक्सेसफुली five hundred rupees add money हो गया है। आप यहाँ पर व्यू details पर क्लिक कर सकते हैं। व्यू details पर क्लिक करके यहाँ पर आप details को देख सकते हैं, अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो चलिए अभी हम चलते हैं India post payment bank application पर। तो फ्रेंड्स आपने देख लिया है India post payment bank में कैसे ऐड मनी करना है। तो चलिए मैं इस एप्लीकेशन को एक बार लॉगिन करके आप लोगों को दिखा देता हूँ।
यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट में सक्सेसफुली फाइव हंड्रेड रुपीज़ ट्रांसफ़र हो गया है। आप यहाँ पर व्यू स्टेटमेंट इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप व्यू लास्ट टेन ट्रांजेक्शन आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट से फाइव हंड्रेड रुपीज़ एड मनी किया, यहाँ पर वो शो हो गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंड मनी। आप इस पर क्लिक करके किसी को भी पैसा सेंड कर सकते हैं। उसके लिए आपको बेनिफिशरी ऐड करना होगा। सबसे पहले आप फंड ट्रांसफ़र इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंड टू न्यू बेनिफिशरी, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहला account number plus IFSC code, दूसरा mobile number plus MMID और तीसरा आईपीपीबी अकाउंट। तो चलिए मैं यहाँ पर अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप बेनिफिशरी का नेम यहाँ पर एंटर कर देंगे। आप किसके बैंक में पैसा सेंड करना चाहते हैं। तो चलिए मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर मेरा अकाउंट में पैसा सेंड करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। बेनिफिशरी नेम को लिखने के बाद उसके नीचे यहाँ पर आप अकाउंट नंबर को एंटर कर देंगे और उसके नीचे फिर अकाउंट नंबर को कन्फर्म कर लेंगे। तो चलिए मैं दो बार अकाउंट नंबर को एंटर कर देता हूँ। अकाउंट नंबर को एंटर करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आईएफएससी, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपने जो अकाउंट नंबर एंटर किया है उस बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पर एंटर कर देंगे। अगर आपको आईएफएससी कोड नहीं पता तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। तो चलिए मैं आईएफएससी कोड को यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर आईएफएससी कोड को एंटर कर दिया है। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ से इसको कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर आप अमाउंट को एंटर कर देंगे, आप कितना रुपये सेंड करना चाहते हैं। तो चलिए मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ कर लेता हूँ। उसके बाद आप रिमार्क पर यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं। तो चलिए मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर पे लिख देता हूँ। रिमार्क को फिल करने के बाद आप थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ से इसको कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करते ही यहाँ पर आपको चूज़ करना होगा आप एनईएफटी के थ्रू पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं या फिर आईएमपीएस। तो चलिए मैं इसको आईएमपीएस सेलेक्ट कर लेता हूँ। आईएमपीएस सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने जो बेनिफिशरी ऐड किया है उसका सब कुछ details यहाँ पर शो कर रहा है। आप इसको अच्छा से देख लीजिए। उसके बाद आप थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे, आप इसको कन्फर्म करेंगे। कन्फर्म करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, आप उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कर देंगे। तो चलिए मैं ओटीपी को यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। ओटीपी को एंटर कर दी, यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना होगा। कुछ देर वेट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट में सक्सेसफुली हंड्रेड रुपीज़ ट्रांसफर हो गया है। अगर आप इस बेनिफिशरी को सेव करना चाहते हैं तो आप इसको येस कर लेंगे, नहीं तो फिर नो कर लेंगे। तो चलिए मैं इसको येस कर लेता हूँ। सेव करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगा छोटा सा। यहाँ पर लिखा है बेनिफिशरी इज एड सक्सेसफुल। आपने जिस बंदे को पैसा सेंड किया है उसका बेनिफिशरी आपका अकाउंट में सक्सेसफुली ऐड हो गया है। दोबारा उस बंदे को पैसा सेंड करने के लिए उसका अकाउंट नंबर डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो यहाँ पर शो हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो यहाँ पर पहले से ही शो कर रहा है। अगर आप दोबारा moneytransfer करना चाहते हैं तो आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करके आप अमाउंट को एंटर करके यहाँ से moneytransfer कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट से सौ रुपये कट हो गया है। आप व्यू स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर व्यू लास्ट टेन ट्रांजेक्शन इस पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने जितना भी ट्रांजेक्शन किया वो सब कुछ यहाँ पर शो हो जाएगा। आप यहाँ पर पासबुक पर क्लिक कर सकते हैं। पासबुक पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना स्टेटमेंट को मंगा सकते हैं। स्टेटमेंट को मंगाने के लिए आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा आप कितना मंथ का स्टेटमेंट देखना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए चलिए मैं यहाँ पर लास्ट वन मंथ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट वन मंथ का मेरा स्टेटमेंट यहाँ पर शो हो गया है। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आप लोगों का भी जो दूसरा ऑप्शन है उसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टैंडिंग इंटरेक्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से भी moneytransfer कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर ऐड न्यू करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं जो अकाउंट में पैसे ट्रांसफर किया वो अकाउंट यहाँ पर शो हो गया है। आप चाहो तो इस पर पैसा अभी भी ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर अमाउंट एंटर करना होगा, उसके बाद फिर कंटिन्यू करना होगा, फिर आप यहाँ से moneytransfer कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैनेज बेनिफिशरी, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप बेनिफिशरी को देख सकते हैं, आपका कितना बेनिफिशरी ऐड है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड न्यू बेनिफिशरी, आप इस पर क्लिक करके कोई न्यू बेनिफिशरी को यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं P O S B sweep in और दूसरा P O S B sweep out. इस दो ऑप्शन को यूज़ करने के लिए आपको ब्रांच में विजिट करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं your account is not link with P O S B. तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ अभी। उसके बाद नीचे की तरफ यहाँ पर आप देख सकते हैं पे बाय क्यू आर, आप किसी भी क्यू आर कोड को स्कैन करके यहाँ से moneytransfer कर सकते हैं। तो चलिए मैं एग्जाम्पल के लिए आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे पे बाय क्यू आर, उसके लिए आप सिंपली स्कैन क्यू आर इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल का कैमरा चालू हो जाएगा। आप यहाँ से किसी भी क्यू आर कोड को स्कैन कर सकते हैं। अभी कोई टेक्निकल प्रॉब्लम से या अभी अनअवेलेबल टू प्रोसेस ऐसा शो कर रहा है, तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं पे बिल्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करके यहाँ से आप किसी का भी बिल भर सकते हैं। Electricity, mobile, postpaid, broadband, landline, D T H recharge कर सकते हैं, गैस का गैस बुकिंग कर सकते हैं, वाटर रिचार्ज आप कुछ भी यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप रिचार्ज करना चाहते हैं तो आप सिंपली रिचार्ज पर क्लिक करेंगे। रिचार्ज पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे और अमाउंट एंटर कर देंगे। और यहाँ से आप ऑपरेटर को सिलेक्ट कर लेंगे, कौन सा ऑपरेटर है, एयरटेल, वोडाफोन। फिर आप यहाँ से रिचार्ज कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी बिल भर सकते हैं। उसके लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोकेशन को चूज़ कर लेंगे, आप कहाँ पर रहते हैं। तो चलिए मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर वेस्ट बंगाल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ से बिलार को चूज़ कर लेंगे। तो चलिए मैं वेस्ट बंगाल इलेक्ट्रिसिटी इसको चूज़ कर लेता हूँ। फिर आप इसको सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपका जो कस्टमर आईडी है वो आप इंटर कर देंगे और मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे, फिर सबमिट कर देंगे तो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ से जमा हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। इसके अलावा भी और भी आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्ड्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वर्चुअल डेबिट कार्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं virtual debit card service are going to start shortly. यह अभी चालू नहीं है, लेकिन कुछ दिन के अंदर ये वर्चुअल डेबिट कार्ड वाला फीचर चालू हो जाएगा। जब भी चालू होगा मैं आप लोगों को video बना के बताऊंगा। तो चलिए मैं इसको अभी बैक कर लेता हूँ।
उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्विस, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहला चेक बुक, आप चेक बुक पर क्लिक करके यहाँ से चेक बुक ऑर्डर कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप किसी भी एम एम I D और मोबाइल नंबर को एंटर करके moneytransfer कर सकते हैं। और तीसरा यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट नॉमिनी, अगर आपने पहले नॉमिनी को ऐड नहीं किया तो आप उसको यहाँ से ऐड कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर नॉमिनी का नेम, डेट ऑफ बर्थ सब कुछ यहाँ पर एंटर करना होगा। तो चलिए मैं इसको अभी बैक कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से आप अपना पैन कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं आधार सीडिंग, आप अपना आधार कार्ड का स्टेटस यहाँ से चेक कर सकते हैं। और उसके नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट email आईडी, अगर आपने पहले email आईडी नहीं डाला तो आप उसको यहाँ से डाल सकते हैं। आप अपना email आईडी को यहाँ पर इंटर कर देंगे। email आईडी को इंटर करने के बाद आप इसको अपडेट करेंगे तो आपका email आईडी इस एप्लीकेशन के साथ अपडेट हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट स्टेटमेंट ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप अपना स्टेटमेंट को मंगा सकते हैं ईमेल के थ्रू या फिर बाय पोस्ट के थ्रू। यहाँ से आप चूज़ कर लेंगे आप कितना दिन का स्टेटमेंट देखना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ से चूज़ कर लेंगे। चूज़ करने के बाद आप इसको अपडेट करेंगे तो आपका email आईडी पर अपना स्टेटमेंट आ जाएगा। तो चलिए मैं इसको बैक कर लेता हूँ। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं रिक्वेस्ट एंड कॉम्प्लेंट्स, अगर आपका कोई कॉम्प्लेंट है तो आप यहाँ से कॉम्प्लेन कर सकते हैं। तो चलिए अभी के लिए मैं इस ऑप्शन को बैक कर लेता हूँ। उसके बाद सबसे नीचे जो ऑप्शन है अपलोड्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने आपका कस्टमर आईडी, अकाउंट नंबर सब कुछ यहाँ पर शो हो जाएगा। आप अपना अकाउंट के साथ दूसरा डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको अभी बैक कर लेता हूँ। तो चलिए अभी हम चलते हैं सबसे लास्ट ऑप्शन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं डीओपी सर्विस, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से रिकरिंग डिपॉजिट सब कुछ यहाँ से चालू कर सकते हैं। लोन अकाउंट, यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप अपना हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको अभी बैक कर लेता हूँ। इसी तरह से आप इस एप्लीकेशन को घर बैठे यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको ब्रांच में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ से आप moneytransfer, बिल पेमेंट सब कुछ कर सकते हैं यहाँ से। और कुछ दिन के अंदर आप लोगों को इस एप्लीकेशन में डेबिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। जब भी ये फीचर चालू हो जाएगा मैं आप लोगों को video बना के बताऊंगा। इसके लिए आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना। तो चलिए मैं अभी इस एप्लीकेशन को लॉग आउट कर लेता हूँ। उसके लिए आप सिंपल इसको ओके करेंगे। I hope दोस्तों video देखकर आप समझ गए होंगे India post payment bank का मोबाइल एप्लीकेशन को कैसे यूज करते हैं। इसी तरह से और भी अच्छे अच्छे video को देखने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना और साइड में जो बेल आइकन है उसको भी दबा देना, ताकि आगे जब भी मैं कोई video अपलोड करूँ वो आप सबसे पहले देख सकते हैं।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.